आप डीजल बढ़ा रहे हैं, बस का हैत्रा बढ़ेगा, सब जी, अनाज, सब का जो आवागवन हो महंगाई बढ़ेगी मित्रोग, गैस हो, पैट्रल हो, डीजल हो, हर्ट प्रकार से महंगाई बढ़ रही है कि पूरी तरह से रिफाइंड पेट्रोल दिल्ली में 34 रुपे से मिल सकता है, तो उसके दुगने दाम क्यों है, ये लूट है तेल के डीजल के भाव इतने महंगे नहीं होने चाहिए, लेकिन मोदी जी भी क्या करें, उनको सरकार चलानी है, सबसे जारा टेक्स डीजल पेट्रोल से ही आता है मित्रो मुझे परमात्मा ने जब बनाया, तो उसके जो आईटी प्रोफेशनल से उन्होंने ऐसा सौप पर डाला है, कि मैं छोटा सोची नहीं सकता देश में पेट्रोल और डीजल के कीमतों में भड़ातरी का दौट जारी है, और इसमें कमी नजर नहीं आ रही 21 दिनों में पेट्रोल जहां 9 दिशंबर 12 रुपे लीटर तक पढ़ गया है, वहीं डीजल के दाम 11 रुपे तक पढ़ गए है देश में पहली बार ये देखने को मिला है, कि डीजल के दामों ने पेट्रोल को भी मात दे दिया हूँ बात अब दिली की, चुंकि डीजल ने तो कल ही पेट्रोल को पीछे छोड़ दिया था, लेकिन आज डीजल ने एक कदम और आगे बढ़ा कर रेकॉर्ड बना दिया है पहली बार दिली में डीजल 80 रुपए के पार पहुँच गया है, दिली में पेट्रोल पर डीजल की बढ़त बरकरार है, लगतार 20 बाद दन और पेट्रोल डीजल की कीमतों में इज़ाफा एक बर फिर हुआ है आप इसे ऐसे समझे कि पेट्रोल की कीमते कैसे 71 रुपए उसके बाद दन बाद दिन बढ़ते बढ़ते ये ग्राफ अब 80 रुपए 13 पैसे लेकिन डीजल तो यहाँ इससे भी आगे है पेट्रोल और डीजल की बढ़तरी को लेकर कॉंग्रेस और अन्या विपक्षे पार्टियां कई धरने लगा रही हैं और कई नेताओं द्वारा साइकल चलाकर रोज भी प्रगट किया जा रहा है इतना ही नहीं सरकार खिलाफ प्रोटेस्ट करने पर कॉंग्रेसे नेता देगविजे सेंग पर FIR भी धर्च हो गई है ये कहा गया कि उन्होंने प्रोटेस्ट के लिए पर्मीशन नहीं ली ये साइकल चलाकर विरोध करने का कोई नया तरीका नहीं है 2012 में बीजे पी नेता रवी शंकर परसाद ने तबकि यूपीय सरकार के खिलाफ साइकल पर रोश प्रगट करने निकले थे जब यूपीय सरकार द्वारा पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ाए गए थे लेकिन तब रवी शंकर परसाद पर कोई FIR दर्ज नहीं हुई थी पर अगर अब की बात करें तो रवी शंकर परसाद हर विवाद के लिए कॉंग्रेस पर निशाना तो साथ रही हैं पर बढ़ रही पेट्रोल की कीमत पर चुप हैं ऐसा नहीं है कि अकेले रवी शंकर परसाद हैं जो 2014 से पहले सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल रहे थे बलकि नरेंदर मोदी समेथ अन्य बीजेपी नेथा भी थे जो सरकार के खिलाफ तीखी बयान बाले कर रहे थे पहले बात करते हैं मोदी जी के पुराने बयानों की जिसमें वेपेट्रोल डीजल की कीमतों को लेकर सरकार को कटकरे में खड़े कर रहे हैं डिल्ली में बैठी हुई सरकार ने बादा किया था कि अगर हम चुन करके आएंगे महंगाई कम करेंगे कहा था ना कहा था ना कहा था ना कि डीजल का क्या हुआ पैट्रोल का क्या हुआ है मित्रोग गैस हो पैट्रल हो डीजल हो हर प्रकार से महंगाई बढ़ रहे ही कि नहीं बढ़ रही है कि रूपिया अस्पताल में है कि आइस्यू में पड़ा है कि भरोसा इसी लिए तो तूट गया है यहीं तो कारण है भरोसा तूट गया है मित्रो मुझे परमात्मा ने जब बनाया तो उसके जो आईटी प्रोफेशनल से उन्होंने ऐसा सौप पर डाला है कि मैं छोटा सोची नहीं सकता इतना ही नहीं रक्षा मंत्री राजनात सिंग भी 2014 से पहले यूपिय सरकार पर पेट्रोल डीजल के बढ़ते दामों को लेकर निशाना साथ दे देखे लेकिन मैं यह मानता हूँ कि भांगाई यह भी बढ़ रही है तो इस गौवर्मेंट के रॉंग एकोनाविक पालसी रॉंग एकोनाविक प्लाइनिंग और करप्सन प्रभु खुरूप से तीन कारण है जिन कारणों से भांगाई भढ़ रही है व मैं पेटरोल की कीमत जेसा तरीके से रहाई गいきार गया है थैखे परणाप्री लोग यह उन्हें कमर्टी जिसे बोलते ही है उतके खामजा सरवाधी के डिकिश्य को परता है तो जो मत्वंबरुदेंगे परिवार के लोग है उन्हें भुगतना परता है वही केंद्री मंत्री प्रकाष चावेड कर भी तब कि यूपिय सरकार के खिलाख बोलते दिखाई दिये थे पर अब एक भी बेयान या प्रेस कॉन्फरेंस साइद उन्होंने पेट्रोल डीजल के बढ़ते दामों पर नहीं कि उसका कोई आधार नहीं है उसी दिन अन्तराष्ट्य बजार में कीमते कम हुई है हम चैलेंज करते सरकार को कि पूरी तरह से रिफाइंड पेट्रोल डिल्ली में 34 रुपे से मिल सकता है मुंबई में 36 रुपे से मिल सकता है तो उसके द Delhi दाम क्यों है ये लूट है और तुरंत ये कीमते जो बढ़ाई है वो वापस लेनी चाहिए क्योंकि पूरे देश भर में जिस तरह से प्रतिक्रिया आई है मुझे लगता है UPS सरकार जनता से पूरी तरह से कट चुकी है पूरी तरह से सववेदन शिल हुई है एसी सववेदन हिन सरकार हमने कभी नहीं देखी कि लूट कर रही है गोटा ले करके और दरों में बढ़े उतरी करके केंद्री मंतरी नितिन गड़करी भी तबकि UPS सरकार की कीमत में व्रिधी को लेकर लूचना करते दिखाई देते थे हम लोग मांद रहे थे कि हमारे देश को एक अर्थाशास्त्री बुर्धान मंतरी मिला और जिसके कारण मेंगाई कम होगी रोजगार की निर्मिती होगी देश में विकास होगा पर वो तो हुआ ही नहीं केवल भ्रष्टाचार बढ़ा और भ्रष्टाचार भी एक कारण है जिसके कारण मेंगाई बढ़ी सरकार का जब पेट्रोल डिजल के भाव बढ़ते हैं तो उतना टैक्स भी बढ़ता है और टैक्स में रहात देकर गरीबों को रहात दी जा सकती थी पर सरकार का ये निर्णे जो है ये गरीबों के उपर एक प्रकार से अन्याय करने वाला है और मैं ये मानता हूँ कि ये लगातार बढ़ती हुई मिंगाई इंफलेशन ये आज इस कॉंग्रेस सरकार की यूपिये सरकार की देन है जब इंडिये और अटल विहारी बाश्पईजी के नितुरत में सरकार थी तब इसी स्तिती नहीं थी इतना ही नहीं 2014 की एलेक्षन से पहले इंडिया टीवी पर आपकी अदालत शो में बाबा रामदेव ने तो पेट्रोल डीजल की कीमत कम करने का दावा भी कर दिया था अच्छा बच्चों ये बताओ कि आपको 75-80 रुपए का पैट्रोल चाहिए कि 35 रुपए का तो आपको जो 35 रुपए का पैट्रोल दिलाएगा उसको वोट दोगे या 75-80 दिलाने वाले को अच्छा आपको आज गैस सिलेंडर सबसीडी के बावदूद सबा 400 का और सबसीडी के बिना जो है 1200 रुपए का मिलता है यदि आपको गैस का सिलेंडर 300 रुपए का मिले उसको वोट करोगे या 1200 रुपए के देने वालों को पर 2018 में एक इंट्रिव्यू में उनसे जब पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमतों को लेकर सवाल किया तब उनका जवाब क्या था आप ये भी सुनिये तेल के डीजल के भाव इतने महगे नहीं होने चाहिए लेकिन मोदी जी भी क्या करें उनको सरकार चलानी है तो सबसे जारा टेक्स डीजल पेट्रोल से ही आता है तो कोई ऐसे उनको दूसरी वेहिकल पर व्यवास्ता सोच तो रहे हुँ अगर अंतरराश्टी बजार में एक पैरल क्रूड ओयल की कीमत की बात करें तो एक आंकड़ी के मुताबिक 22 जून तक इंडियन करंसी में लगपक 3,000 के आसपास इसका रेट था इस हिसाब से तकरीबन एक लीटर 20 रुपे के आसपास हुआ दिली में पैट्रोल डीजल की कीमत का अंदाजा लगाए तो केंदर सरकार इसमें 33 रुपई लीटर एक्साइस ड्यूटी और रोट सेस लेती है इसके उपर राज्य सरकार द्वारा 18 रुपई तक वैट लगाय जाता है कुल मिलाकर देखे तो लगबग 54 रुपीज तक पैट्रोल डीजल पर टेक्स की रूप में लगाया जाता है इस सब से केंदर सरकार को कितना फाइदा होता है आप यह देखिए दूसरी तरफ अगर में बात करें तो मेडिया में हमें न्यूज और कुछ रिपोर्ट्स तो पैट्रोल डीजल के बारे में देखने को ज़रूर मिले पर मेडिया ने यह ज़रूरी मुद्धे पर कोई डिबेट नहीं की आईए आपको दिखाते हैं कि मीडिया में रिसेट किन मुद्धों पर डिबेट चल रही है हम और आप कहते हैं कि नेशन फर्स्ट यानि की पहले देश राश्ट सर्वो परी लेकिन सोनिया गांदी अंतोनिया माइनो और वाडरा कॉंग्रिस जानते हैं क्या कहती है हम यहीं उमीद करेंगे कि मीडिया खोल कर जनता के हक में खड़ा हो और पेट्रोल डीजल की बढ़ रही गेमतों को लेकर सरकार से सवाल करे और बढ़ती महिंकाई से होने वाली परशानियों को सरकार के सामने लाए और इस पर सरकार से सवाल भी करे Bureau Report, Punjab Today TV